नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी आपका दोस्त विजेश्वर निर्दोष। दोस्तों, आजकल के समय में हम देखते हैं कि महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर बहुत ही कॉमन हो गया है, जबकि हम आगे देखते थे कि ओल्ड एज में जाकर के या जो महिलाएं पचास साल से ऊपर हो जाती थी उनमें ब्रेस्ट कैंसर की प्रॉब्लम आती थी। दोस्तों, मगर आज के समय में हम देखते हैं कि जो यंग लेडीज हैं, यंग वीमेन्स हैं, उनमें भी ब्रेस्ट कैंसर बहुत ही कॉमन हो गया है। दोस्तों, आजकल हम एक न्यूज़ बहुत ही ट्रेंड और वायरल उसमें देख रहे हैं कि हिना खान, जो बॉलीवुड की फेमस एक्ट्रेस थी, उनको भी ब्रेस्ट कैंसर डायग्नोज हुआ है, वो भी स्टेज थ्री में जाकर के। दोस्तों, हम आगे इस एपिसोड में बात करेंगे कि एडवांस स्टेज में ही ज़्यादातर महिलाओं को क्यों पता चलता है कि उनको ब्रेस्ट कैंसर हो चुका है। दोस्तों, अगर हम ब्रेस्ट कैंसर के आंकड़ों की बात करें तो ये सच में हैरान करने वाले हैं, आपको चिंता में डालने वाले हैं। दोस्तों, हर एक ग्यारह मिनट पर यानी कि ग्यारह मिनट्स पर एक महिला ब्रेस्ट कैंसर से डायग्नोज होती है और हर अठारह मिनट पर एक महिला की मृत्यु होती है और यही कारण है ब्रेस्ट कैंसर। दोस्तों, इसी सब विषयों पे हम बहुत ही डिटेल में इस एपिसोड पे बात करने वाले हैं, तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए और लाइक करिए, ताकि हम और आप एक दूसरे की ऐसे ही मदद करते रहिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में होने वाला एक बहुत ही कॉमन कैंसर बन चुका है और इसमें मृत्यु दर बहुत ही तेजी से बढ़ रही है। दोस्तों, अभी न्यूज ट्रेंड हुई है कि हिना खान को stage three breast cancer diagnose हुआ है। दोस्तों, स्टेज थ्री एक एडवांस स्टेज होती है और ज़्यादातर दोस्तों मैं देखता हूं, क्योंकि मैं खुद भी कैंसर के मरीजों का इलाज करता हूं और वहां पर देखता हूं मैं कि ब्रेस्ट कैंसर की शिकायत महिलाओं को एडवांस स्टेज में जाकर के ज़्यादा पता चलती है। उसके पीछे मुझे दो कारण लगते हैं। ये मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो मैं अपने एक्सपीरियंस से देखता हूं, उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं। पहला कारण है कि कैंसर के प्रति आप अवेयर नहीं हैं। यही मुझे ऐसा लगता है कि हिना खान के साथ भी हुआ। आप अपने सिम्टम्स को समझ नहीं पाते हैं और बीमारी आपकी नासूर बन जाती है। सेकंड दोस्तों, जो इंडियन मेंटेलिटी है, भारत की मानसिकता है, उसमें जो महिलाएं हैं वो आज भी हेजिटेट करती हैं अपनी तकलीफें दूसरों को बताने के लिए, खासतौर से तब जब उनके प्राइवेट बॉडी पार्ट्स पर कुछ बीमारी आ जाती है तो वो अपने हस्बैंड से भी नहीं शेयर करती, अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर नहीं करती या अपने डॉक्टर से खुल करके बात नहीं करती। कारण क्या होता है, ये बीमारियां धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, चाहे वो कैंसर हो या अदर कोई बीमारी हो, और जब वो नासूर बन जाती है, जब उनसे टॉलरेट नहीं होती, तब वो डॉक्टर के सामने रिवील करती हैं कि पिछले कई सालों से मुझे ऐसी प्रॉब्लम हो रही थी। क्योंकि हम हेजिटेट करते हैं, इंडिया के अंदर कुछ कल्चर ऐसा है कि हम खुल करके इन सब बीमारी के ऊपर बात नहीं करते, और यही कारण मुझे लगता है कि हम अपनी बीमारी को देर से पकड़ते हैं।
मगर दोस्तों दूसरा एक और कारण मुझे लगता है कि हमारा जो लाइफस्टाइल है, हमने आजकल मॉडर्न समय को अपना रखा है, मॉडर्न लाइफस्टाइल को अपना रखा है। हम आज के समय में देखते हैं कि भारत की जो महिलाएं हैं वो अल्कोहल यानी कि शराब मदिरा बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगी हैं, स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करने लगी हैं। हमारा सामान्य खाना जो सादा देसी खाना होता था हम उसको भूल चुके हैं। हम जंक
फूड, फास्ट फूड की तरफ बहुत ज़्यादा दौड़ने लगे हैं और उसको आसानी से कंज्यूम कर लेते हैं, क्योंकि हम ऑफिस जा रहे हैं, चलते हुए एक बर्गर उठा लिया या रोल उठा लिया या फ्रैंकी ले लिया। तो दोस्तों ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी होते हैं, मगर इनके अंदर कुछ ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं जो हमारे शरीर को बीमार करने के लिए काफ़ी होते हैं, जिनमें से एक बीमारी है कैंसर। अगर हमारा ओबेसिटी यानी मोटापा इन सब फूड्स की वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो हम भी हाई रिस्क कैटेगरी में आ जाते हैं कि भविष्य में हमें कैंसर हो सकता है। और महिलाओं में भी सेम यही दिक्कत आती है, जब उनमें मोटापा बढ़ता है तो उसकी वजह से भी उनमें ब्रेस्ट कैंसर की शिकायत आ जाती है। एक और फैक्टर है दोस्तों जेनेटिकल। Breast cancer जेनेटिकल भी होता है। अगर किसी घर की महिला में उसकी मदर को ब्रेस्ट कैंसर हुआ है या दूसरा कोई कैंसर हुआ है या उसकी दादी नानी में ये कैंसर जैसी शिकायत आई है, तो उस घर की महिलाओं को सतर्क होने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि ये जेनेटिकली ट्रांसमिट करता है। दोस्तों ये ज़रूरी नहीं है कि जनरेशन टू जनरेशन चले, मगर ये इनहेरेंट होता है कि एक पीढ़ी में आया तो हो सकता है आने वाली तीन पीढ़ियों में आ जाए। तो दोस्तों आपको बहुत ही अवेयर होने की ज़रूरत है, मगर अवेयर कैसे होंगे आज के इस वीडियो में वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। खासतौर से आज हम बात कर रहे हैं उन महिलाओं के लिए, उन यंग लेडीज़ के लिए जो ब्रेस्ट कैंसर जैसी परेशानी से जूझ रही हैं, और उन महिलाओं के लिए भी जो इस परेशानी में पड़ना नहीं चाहती हैं। दोस्तों कैंसर एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स बीमारी है और उसका इलाज भी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। अगर आप कैंसर के प्रति अवेयर हैं तो आप अपने आप को कैंसर जैसी बीमारी से बचा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि कैंसर एक जानलेवा बीमारी है। सही समय पर इलाज ना किया गया तो ये बहुत आसानी से आपकी जान भी ले सकता है। दोस्तों अब हम इनके लक्षणों की बात करते हैं कि क्या लक्षण हमें महसूस होते हैं एक महिला को कि ब्रेस्ट कैंसर जैसी बीमारी उसके शरीर के अंदर है कि नहीं है। सबसे पहले हमें अपने ब्रेस्ट को समझना है। अगर आप एक महिला हैं तो आप अपने स्तनों को, अपने ब्रेस्ट को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। आप अपने ब्रेस्ट के प्रति अवेयर हैं तो उसमें होने वाले सर्टेन चेंजेस को भी बहुत आसानी से आप पकड़ सकती हैं। सबसे पहले चेंजेस ये आते हैं कि अगर आपके ब्रेस्ट में कोई गांठ है और वो गांठ बहुत मुलायम है और कुछ समय के बाद आप देख रहे हैं वो इधर उधर मूव करती है छूने पर, और उसके साथ साथ उसका साइज बढ़ता चला जा रहा है बहुत ही तेजी से, और एक समय आता है कि वो एक जगह आके फिक्स हो जाती, अब वो मूव नहीं करती, तो ऐसी गांठें खतरनाक होती हैं।
पहले इन गांठों में दर्द नहीं होता है, जैसे जैसे स्टेज बढ़ती चली जाती है इन गांठों में दर्द भी आना शुरू हो जाता है। अगर आप इस डिफरेंस को महसूस करती हैं तो आपको इमीडिएट डॉक्टर की ज़रूरत है, उनसे मिलना है, डायग्नोज कराना है और सेटिस्फाइड होना है कि ये कैंसर है या नहीं है। सेकेंड हम बात करेंगे, अगर किसी महिला के बगल में यानी कि आर्म पिट्स में गांठें बन रही हैं, उनमें स्वेलिंग आ रही है, तो ये भी एक कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों, अगर आपके ब्रेस्ट का सडन शेप और साइज चेंज हो रहा है, वो दूसरे ब्रेस्ट से अलग सा दिखने लगा है, उसका कलर चेंज हो गया है, स्किन के ऊपर रैशेज से पड़ रहे हैं, या निपल से ब्लीडिंग होने लगी है, या कोई वाटरी डिस्चार्ज होने लगा है, अगर ये चीज़ें बहुत ही फ्रीक्वेंट में हो रही है तो आपको खासतौर से डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है, क्योंकि ये दोस्तों क्लियर कट सिम्टम्स हैं सी ए ब्रेस्ट के यानी कि ब्रेस्ट कैंसर के। अगर आपको ये सारे अपने ब्रेस्ट के ऊपर चेंजेस दिखते हैं तो आपको डॉक्टर से मिलना है, ये कैंसर की जैसी शिकायत हो सकती है। कैंसर का इलाज अगर अर्ली स्टेज में मिल जाए तो पेशेंट को एक क्वालिटी लाइफ और उसका सर्वाइवल बहुत ही अच्छा हो जाता है। आज हमारे देश के अंदर कैंसर के बहुत ही एडवांस ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं और हम बहुत ही आसानी से कैंसर जैसी जटिल बीमारी का इलाज करा सकते हैं। जो कभी इलाज हम विदेशों में देखते थे, आज वही इलाज विदेशों से अच्छा आज हमारे भारत देश के अंदर है। और इतना एडवांस ट्रीटमेंट हमारे इंडिया के अंदर अवेलेबल है कि हम बहुत ही आसानी से कैंसर को शुरुआती समय में पकड़ करके उसको ख़त्म कर सकते हैं और उसको क्योर कर सकते हैं। आजकल के समय में हम देखते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर बहुत ही कॉमन एक शिकायत हो गया है और ये महिलाओं में सबसे ज़्यादा मृत्यु का कारण बनता जा रहा है। पहले हम ओल्ड एज में देखते थे, आज हम यंग लेडीज़, यंग वीमेन्स में देखते हैं। तो ये कैंसर जो ब्रेस्ट कैंसर इतनी तेज़ी से रैपिडली ग्रो कर रहा है, अगर आप इसके प्रति अवेयर नहीं हुए तो ये आपकी जान भी ले सकता है। आपकी अवेयरनेस आपको भी बचा सकती है, आपके साथी को भी बचा सकती है। दोस्तों, क्योंकि आप एक महिला हैं, आप अपने जीवन में बहुत सारे रिलेशनशिप्स को, मल्टीपल रोल्स को प्ले करती हैं। आप एक अच्छी मदर हैं, आप एक अच्छी हाउस वाइफ हैं, आप एक अच्छी वर्किंग लेडी हैं, आप एक अच्छी बेटी हैं, आप एक अच्छी बहू हैं। आपसे जुड़ी हुई बहुत सारे रिश्ते हैं जो आप अपने जीवन में पूरा करती हैं। तो आपका सेहतमंद होना बहुत ही ज़रूरी है। आपको इस ब्रेस्ट कैंसर बीमारी से बच कर के रहना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपकी लाइफ के साथ बहुत सारे लोग एसोसिएट हैं। तो इसलिए सबसे पहली जिम्मेदारी आपकी खुद की बनती है कि आप अपने आप को कैंसर फ्री रखें, एक अच्छा लाइफस्टाइल जिए, शराब, अल्कोहल, स्मोकिंग से दूर रहें, एक अच्छी डाइट को लें, फ्रूट्स लें अपनी डाइट में, जिससे कि आपके शरीर के अंदर कैंसर का खतरा कम हो जाए। और आप अपनी फिजिकल फिटनेस, योगा, मेडिटेशन के ऊपर खासतौर से ध्यान दें ताकि आप मेंटली भी और स्पिरिचुअली भी फिट रह सकें, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें दोस्तों हम करते हैं तो हमारे शरीर से रोग दूर भाग जाते हैं। तो दोस्तों, चॉइस हमेशा हमारे हाथ में रहती है कि हम कौन से लाइफस्टाइल को चुनना चाहते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको ब्रेस्ट कैंसर के अगेंस्ट में बहुत सारी अवेयरनेस दे दी है, उसके सिम्टम्स बता दिए हैं।
कि आपको भविष्य में ब्रेस्ट कैंसर जैसी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। दोस्तों, अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगले एक और वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते, जय हिंद।